Aerial stem. Aerial stem में Stem की मॉडिफिकेशन क्या होती है, यानी Stem किस में मॉडिफाई होता है, उसकी एग्जांपल है Stem मॉडिफाई होता है ट्रिंडल में, ट्रिंडल में, ठीक है। Stem मॉडिफाई होता है किसमें, किसमें मॉडिफाई होता है, ट्रिंडल में। ट्रिंडल क्या है, एक वायर या थिन स्ट्रक्चर, अगर Stem कन्वर्ट हो जाए एक वायर लाइक स्ट्रक्चर में, इस तरह से वायर लाइक स्ट्रक्चर में या थिन स्ट्रक्चर में, उसको कहते हैं ट्रिंडल। यानी जो Stem है वो कन्वर्ट हो जाए इस तरह से किसी स्ट्रक्चर में, उसको कहते हैं ट्रिंडल। उसको क्या कहते हैं, tendril. So tendril is axillary buds, जो ट्रिंडल्स में है axillary bud, साइड के बड्स, axillary buds, ट्रिंडल में axillary buds मॉडिफाई हो जाते हैं किसमें, वो मॉडिफाई हो जाएंगे और मॉडिफाइड टू, मॉडिफाइड टू ट्रिंडल में axillary buds मॉडिफाई हो जाते हैं coiled और wire thin structure to coiled या इनटू coiled और thin wire like thin structure, wiry thin structure, thin structure, इसको कहते हैं ट्रिंडल। इसकी एग्जांपल खीरा, क्यूकरबिटा, क्यूकरबिटा वाइटिस, और इसके साथ साथ इसकी एग्जांपल पैसिफ्लोरा। ये तीन एग्जांपल्स आपको याद रखनी है, ठीक है। तो पहली मॉडिफिकेशन हमने ट्रिंडल पढ़ी। दूसरी मॉडिफिकेशन, ये लिखा सबने,
सर एक मिनट रुकिए।
आवाज आ रही है सही से?
यस सर, पूरा क्लियर है।
दूसरी एग्जांपल कैलोड है, कैलाडोल है, कैलाडोड, कैलाडोड। देखो ये सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है कैलाडोड के बारे में, ठीक है। सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन किसके बारे में है, ये कैलाडोड के बारे में।
ठीक है, cladode, cladode क्या होता है? It is phylloclade with only one internode. It is phylloclade with only one internode. Internode इसकी एग्जांपल है रस्कस एंड Asparagus. ठीक है, इसकी एग्जांपल है ruscus and Asparagus. Ruscus and Asparagus. ठीक है, ये याद रखना, फाइलाडोड जो है इसको आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि इसके बारे में बहुत सारी जगहों पे क्वेश्चंस आए हैं। किसके बारे में? फाइलाडोड के बारे में बहुत सारी जगहों पे क्वेश्चंस आए हैं क्योंकि और ये टर्म बहुत सारे ऑप्शंस में यूज हुई है। ठीक है, ये टर्म बहुत सारे ऑप्शंस में यूज हुई है। ओके,
Yes sir.
ठीक है, अब देखो, अब इसमें मैंने क्या कहा है फाइलाडोड में, इसमें मैंने कहा कि cladode जो है इट इज फाइला Phylloclade, Phylloclade. ठीक है, इसको मैं मिटा रहा हूं। मैंने कहा it is phylloclade and what is this phylloclade? Phylloclade किसको कहते हैं? Phylloclade प्लांट में अगर मॉडिफी Stem मॉडिफाई हो जाए एक फ्लैट, एक फ्लैट या सिलेंड्रिकल, सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर में, Stem अगर मॉडिफाई हो जाए एक फ्लैट या सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर में, उसको कहते हैं Phylloclade. सो Phylloclade क्या है? एक फ्लैट सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर, यानी Stem मॉडिफाई हो जाएगा एक फ्लैट सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर में, उसको कहते हैं Phylloclade. अगर Phylloclade में एक इंटरनोड प्रेजेंट होगा उसको कहते हैं, उसको क्या कहते हैं? Cladode, उसको कहते हैं cladode, जो हमने अभी पढ़ा, ये एक मॉडिफिकेशन है। ठीक है, इतना समझ में आ गया?
देखो ये जो है दिस इज एक फ्लैट या सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर जिसको Phylloclade कहते हैं, यानी Opuntia में, Opuntia में, Opuntia या कैक्टस जिसको कहते हैं, कैक्टस में Stem एक फ्लैट स्ट्रक्चर बनाया है इसने। इस फ्लैट स्ट्रक्चर को कहते हैं हम Phylloclade। इसको क्या कहते हैं? Phylloclade. यानी लीफ लाइक स्ट्रक्चर में अगर Stem कन्वर्ट हो जाए उसको कहेंगे हम Phylloclade। उसको क्या कहेंगे हम? Phylloclade. ठीक है, कोई कंफ्यूजन तो नहीं यहाँ पे? इसकी एग्जाम्पल Opuntia, इसकी example Opuntia, Euphorbia and Casuarina. ये जो वो ये वाला Stem है ये ग्रीन कलर का होता है, ये photosynthesis करता है, ये ग्रीन कलर का होता है और ये photosynthesis में काम आता है। इसको कहते हैं Phylloclade। Phylloclade, Phylloclade में क्या होते हैं? लीव्स मॉडिफाई हो, होते हैं spines में, यानी जो spines इस पे होते हैं they are modified leaves, they are modified leaves, वो मॉडिफाइड लीव्स होते हैं। ठीक है, और इसके लीव्स क्या होते हैं? असल में spines होते हैं, ये याद रखना है आपको। तो Phylloclade में आपको दो चीजें याद रखनी है कि ये लीफ लाइक फ्लैटनड स्ट्रक्चर होता है या सिलेंड्रिकल स्ट्रक्चर होता है। ठीक है, अगर इसी तरह का फ्लैटनड लीफ लाइक स्ट्रक्चर बनेगा मगर उसमें एक या दो इंटरनोड्स प्रेजेंट होते हैं, उसको कहते हैं cladode। इस तरह से ये लीफ लाइक स्ट्रक्चर बना है, Stem जो है लीफ लाइक स्ट्रक्चर बनाया है इसने विथ ओनली वन और टू, ये लीव्स नहीं है बल्कि ये Stem है। Asparagus में, Asparagus में क्या है? लीफ लाइक स्ट्रक्चर बना है और उसको क्या कहा गया है? उसको कहा गया है cladode। उसको क्या कहा गया है? Cladode. समझ में आया ये पॉइंट? समझ में आया सबको ये पॉइंट?
Yes sir.
किसी को कोई डाउट? देखो ये इस पे मैं इतना जोर दे रहा हूं क्योंकि इसका मतलब ये आया ही आया होगा एग्जाम में। और ये cladode, Phylloclade, इसकी एग्जाम्पल पूछी जाएगी, अलग-अलग एग्जाम्पल्स है। ठीक है, अलग-अलग एग्जाम्पल्स है इसकी।
कोई कंफ्यूजन तो नहीं, इसकी अलग-अलग एग्जाम्पल्स हैं इसकी, ठीक है। और इसी वजह से ये अक्सर एग्जाम में आया है और अक्सर एग्जाम में इसके बारे में पूछा गया है। इसीलिए आपको क्या करना है, आपको ये, इस पे मैं ज़्यादा दो जोर दे रहा हूँ ताकि ये आपसे गलत ना हो जाए, ठीक। कोई कंफ्यूजन तो नहीं?
No sir.
तो दो चीज़ें हैं, Asparagus जो है उसमें जो लीफ लाइक स्ट्रक्चर है that is actually a stem and it is having one और two internodes, it is having one और टू इंटरनोड्स, उसको cladode कहते हैं। और अगर Opuntia में फ्लैटनड स्ट्रक्चर जो है उसको क्या कहते हैं, उसको that is called as, that is called as leaf like flattened structure phylloclade, उसको क्या कहते हैं, Phylloclade, ठीक है। कोई कंफ्यूजन तो नहीं? और इसकी एग्जांपल रस्कस है, रस्कस, इसकी एग्जांपल क्या है, रस्कस है, ठीक है। नाउ आगे चलते हैं, एक और Modification Stem की है, that is thorn या प्रिकल पढ़ लेते हैं, हुक पढ़ लेते हैं। जो हुक है, जो हुक है या प्रिकल है, they are modified, they develop from modified cortex और epidermis and found at the nodes and internodes. They help in climbing. Rose and smilax में हुक लाइक स्ट्रक्चर जो निकलते हैं उनको, जो कांटे होते हैं रोज और स्मिलेक्स में, उनको प्रिकल्स और हुक्स कहते हैं। Example rose and smilax. Stem thorns, stem thorns, stem thorns कहाँ पे होते हैं? They are axillary buds और terminal buds of the stem. They may be leaves and flowers and example is Bougainvillea, pomegranate and citrus. Bougainvillea, pomegranate and citrus, ठीक है। ये समझ में आ गया आपको? Axillary bud अगर स्पाइन में कन्वर्ट हो जाए, जैसे ये देखो टर्मिनल बड है, ये टर्मिनल बड है, ये, ये थॉर्न में कन्वर्ट हुआ है, इस तरह से ये टर्मिनल बड है, ये थॉर्न में कन्वर्ट हुआ है, axillary bud thorn में कन्वर्ट हुआ है, इसको क्या कहते हैं? इसकी एग्जांपल स्ट्रेस, स्ट्रेस यानी जो आपको नींबू का पेड़ मिलेगा या पम इसका ऑरेंज का पेड़ मिलेगा, अगर आप उसको देखोगे क्लोजली तो एंड पे आपको थॉरन लाइक स्ट्रक्चर मिलेगा, थॉरन मिलेगा जो axillary bud होता है और टर्मिनल बड होता है, ठीक है। और रोज में आपको प्रिकल्स मिलेंगे जो एपिडर्मिस और कोटेक्स होता है, ये आपको याद रखना है, climbing में हेल्प करते हैं। इनमें लीव्स भी होते हैं इन थॉरन लाइक स्ट्रक्चर्स में, या फ्लावर्स भी निकल सकते हैं। It is endogenous in origin, ये एंडोजीनियस होता है। It is exogenous in origin, ये एक्सोजीनियस होता है, कोई चीज़ जो बाहर से निकले, एपिडर्मिस बाहर से होता है। एंडोजीनियस का मतलब कि ये अंदर से ही बन के आएगा, ये अंदर से एंडोजीनियस यानी पूरा फ्लावर का पार्ट, इस प्लांट का पार्ट थॉरन में कन्वर्ट हो जाएगा। इसमें एपिडर्मिस, एपिडर्मिस आउटर लेयर होती है, वो थॉरन में कन्वर्ट हो जाएगी, अंदर से बन के नहीं आता है ये, ठीक है। तो ये चीजें याद रखनी है, प्रिकल और थॉरन में ये डिफरेंस है। कोई कंफ्यूजन यहाँ तक सबको समझ में आया?
Yes sir.
फिर उसके बाद एक और मॉडिफिकेशन है जिसको Bulbil कहते हैं। Bulbil, Bulbils जो है they are the vegetative organs of vegetative reproduction, ठीक है, which are the modified vegetative buds, यानी ये मॉडिफाइड वेजिटेटिव बड्स होते हैं, मॉडिफाइड वेजिटेटिव बड्स होते हैं ये। एग्जाम्पल इसकी oxalis, they are modified vegetative buds, bulbils are modified vegetative buds, example इसकी ऑक्सालिस, ठीक है। कोई कंफ्यूजन? और इसकी एग्जाम्पल अगावा भी है, अगावा ये मॉडिफाइड Stem है, Bulbil एक मॉडिफाइड Stem है,
भी है।
इसकी एग्जाम्पल अगावा भी है। कोई कंफ्यूजन?
No sir.
ठीक है, इनको, इनका काम क्या है, वेजिटेटिव बड, Bulbils का काम है ताकि अगर हम इनको कहीं से उठा के कट करेंगे और दूसरी जगह लगाएंगे, इससे कंप्लीट प्लांट ग्रो हो जाएगा, इससे कंप्लीट प्लांट ग्रो हो जाएगा, ठीक है। इतना समझ में आया आपको?
Yes sir.
ये आया है ये question, bulbils are found in which of the following plant, ठीक है। इसकी एग्जांपल Bulbils, ये neet में आया है, bulbils are found in which of the following plant. Option दे रहा हूं मैं, option 1 agave, option 2, option 1 agave, option 2 oxalis, option 3 pineapple, option 4 all of the above. क्या होगा?
All of the above. All of the above.
All of the, यानी जो मैंने एग्जांपल नहीं दी थी पाइनएप्पल की, अब आपने वो भी नोट कर ली, ठीक है।
Four.
No sir, option A.
कोई कंफ्यूजन तो नहीं?
No sir.
तो ये Bulbils के बारे में कि ये कहाँ पे पर प्रेजेंट होते हैं। सो Bulbils क्या होते हैं? Bulbils are the modification of stem, ठीक है। Bulbils are modification of stem, ठीक है। तो ये एग्जाम में आया है इससे पहले भी, और ये neet का एक क्वेश्चन रहा है इससे पहले भी। तो अब इसके बाद हम पढ़ेंगे लीफ। हम क्या पढ़ेंगे?